Hello friends, आज हम energy conservation में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है General Energy savings tips. तो इस चैप्टर का हमारा ये सिलेबस रहा। इस सिलेबस में दिया है कि विभिन्न हमारे उपकरण हैं, उनमें कैसे एनर्जी को सेव करते हैं, इन्हीं के tips के बारे में हमें जानना है। तो आज की इस वीडियो में हम यह चैप्टर हमारा पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि यह चैप्टर छोटा है, आसान है और इम्पॉर्टेंट भी है। तो आपके लिए एक ज़रूरी सूचना, आप यदि मेरे energy conservation के पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। मैं Aman jaiswal और आपका स्वागत है मेरे YouTube channel arp education point में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा देखिए कि यहाँ पर हमने चैप्टर का नाम दिया और लिखा है कि विभिन्न हमारे उपकरण हैं, उनमें ऊर्जा की बचत कैसे करते हैं। तो पहला है हमारा लाइटनिंग। लाइटनिंग का मतलब क्या है कि जो भी हमारे उपकरण क्या करते हैं, प्रकाश देते हैं या लाइट देते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, लाइटनिंग उपकरण। तो इनमें हम कैसे एनर्जी सेव करें ये हम जान लेते हैं। तो पहला है उपयोग न होने पर बिजली उपकरण को बंद रखें, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यदि आपको यूज नहीं है तो क्या करें, जो भी बल्ब है, सी एफ एल है, एल ई डी है, उनको क्या करें, बंद रखें। दिन में सूर्य की रोशनी में काम करें। यदि आपके घर में दिन में सूर्य का प्रकाश आ रहा है तो आप बल्ब को न जलाएं, सूर्य की रोशनी में ही काम करें। दीवारों पर हल्के रंग के पेंट से करें। ऐसा करने से मान लीजिए हम अगर अपने दीवार पर हल्के रंग का प्रयोग करते हैं तो जो भी हम लाइट जलाएंगे तो उसका अधिक रिफ्लेक्शन होगा, अधिक रिफ्लेक्शन होगा तो हमारे कमरे में या घर में अत्यधिक उजाला होगा, तो हमें एक से अधिक लाइट जलाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस तरह से भी हमारा एनर्जी क्या होगा, सेव होगा। बल्ब को साफ रखें। जो भी हमारे घर में बल्ब हो उनको क्या करें, समय समय पर साफ करते रहें ताकि उनका पूरा प्रकाश हमें मिल सके। फिर है सी एफ एल या एल ई डी लाइट का प्रयोग करें। यदि आपके घर में टंगस्टन बल्ब का यूज हो रहा है तो उसका यूज बंद करके आप क्या करें, C F L L E D जैसे इन एनर्जी इफिशियंस उपकरण का उपयोग करें। फिर है अगला हमारा कि इलेक्ट्रिक आयरन। तो इलेक्ट्रिक आयरन में हम क्या कैसे इलेक्ट्रिक को मतलब एनर्जी सेव कर सकते हैं, ये हमारे क्या है। पहला, ऑटोमेटिक कट आपका प्रेस का यूज करें। आप ऐसा प्रेस का यूज करिए जिसमें ऑटोमेटिक सिस्टम हो कि आपका टेम्परेचर क्या हो, जब अत्यधिक गर्म हो जाए तो ऑटोमेटिक वो प्रेस क्या हो, बंद हो जाए। तो ऐसा अब आ भी रहा है प्रेस में। फिर रेगुलेटर का प्रयोग करें। आप में ऐसे टेम्परेचर एडजस्ट करने की सेटिंग मतलब रेगुलेटर दिया हो ताकि आप, आप अपने आवश्यकता अनुसार टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं, तो ऐसे प्रेस का उपयोग करें। कपड़ों पर अधिक पानी ना छिड़कें। जब आपको प्रेस करना है तो आप क्या करते हैं, कपड़ों पर हल्का सा पानी का छींटा देते हैं, तो आप अत्यधिक पानी का छिड़काव ना करें।
फिर है अगला, गीले कपड़े पर प्रेस ना करें। कभी भी आप गीले कपड़े पर प्रेस ना करें क्योंकि इससे एनर्जी हमारी बहुत कंज्यूम होती है ज़्यादा। फिर है कि Cooking, जो भी हमारे Cooking के लिए उपकरण होते हैं जैसे mixer, माइक्रोवेव, इलेक्ट्रिक स्टोव, इसमें हम कैसे एनर्जी सेव करें। तो पहला है mixer में सूखी चीज़ों को अधिक से अधिक ना पीसें। जो भी हम mixer चीज़ में mixer में अगर पीस रहे हैं तो प्रयास करें कि वो हमारी गीली हो, मतलब सूखी चीज़ तो हम पीसे ठीक है, लेकिन उसमें गीली चीज़ भी क्या करें, पीसें। इससे क्या होगा, हमारा मोटर हीट नहीं होगा तो हमारा एनर्जी सेव होगा। फिर हम माइक्रो इलेक्ट्रिक का प्रयोग करें, करने से ऊर्जा के पचास परसेंट तक की बचत होती है। तो यदि हम खाना गर्म करने के लिए गैस का प्रयोग ना करके माइक्रोवेव का यूज करते हैं तो भी हमारी क्या होती है, एनर्जी सेव होती है। फिर ओवन को पूर्वतप्त नहीं करना चाहिए। यदि हमें ओवन में कुछ बनाना है तो उसको पहले से उसका तापमान अधिक नहीं करना चाहिए। जब हमारा उसमें जब जो भी हमारा प्रोडक्ट हो पहुंच जाए उसमें, तभी हम उसका टेम्परेचर इंक्रीज करें। फिर प्रेशर कुकर का प्रयोग करें तो हम जानते हैं प्रेशर कुकर में हमारा खाना जल्दी भी बनता है और क्या होता है, इससे एनर्जी भी सेव होता है, तो इसलिए हम खाना बनाने के लिए अधिक से अधिक प्रेशर कुकर का उपयोग करें। खाना पता पकाते समय खाना को ढककर बनाएं। इससे क्या होता है, हमारे अंदर हमारे जो भी बर्तन होता है उसमें क्या होता है, प्रेशर बनता है, तो काम क्या होता है, हमारा अत्यधिक उसमें टेम्परेचर हो जाता है। तो कम एनर्जी से हमारा अत्यधिक टेम्परेचर होगा तो खाना जल्दी पकेगा और एनर्जी हमारा सेव होगा। फिर पानी गर्म करने के लिए सो, सोलर water heater का ही प्रयोग करें, जिससे कि हम सोलर एनर्जी से क्या करेंगे, पानी गर्म कर लेंगे तो हमारी एनर्जी सेव होगी। फिर हमारा अगला है कि इलेक्ट्रॉनिक device जो हैं उनमें कैसे हम एनर्जी सेव करें। तो पहला हमारा TV, music system, tape recorder आदि को स्टैंड बाई मोड पर नहीं रखना चाहिए। कहने का मतलब, मान लीजिए आप कहीं कोई चीज़ चला रहे हैं Computer, अगर आपको इमरजेंसी के लिए मान लीजिए पाँच मिनट का काम पड़ गया तो आप क्या करते हैं, उसको स्टैंड बाई मोड पर रख के चले जाते हैं और फिर उसको आके चालू कर लेते हैं। तो ऐसा आप कतई ना करें। आप क्या करें, जब आपका यूज ना हो तो उसको बंद कर दें, फिर आप जब आएँ तो यूज करना हो तो फिर चालू कर लें। फिर दूसरा, अगर उपयोग ना हो तो सिस्टम को ऑफ ही रखना चाहिए, तो ये आप समझते ही होंगे। सभी उपकरणों के चार्जर को निकाल कर रखें। आपके घर में यदि लैपटॉप का चार्जर, मोबाइल का चार्जर या जिस चीज़ का भी चार्जर है, तो जब उसका उपयोग खत्म हो जाए तो हम क्या करें, उसको बोर्ड से निकाल कर रखना ही चाहिए। फिर अगर आए Refrigerator में, हम फ्रिज में जो होता है हमारा, उसमें कैसे एनर्जी सेव कर सकते हैं। तो फ्रिज के दरवाजे को हम क्या करें, बार बार ना खोलें। इससे क्या होगा हमारा, यदि हम बार बार खोलते हैं तो हमारा बाहर की गर्मी क्या होगी, फ्रिज में चली जाएगी, तो उसको कूलिंग करने के लिए हमारी क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी अधिक लगेगी। फिर अगला, दीवार और फ्रिज के बीच पर्याप्त गैप बनाए रखें।
फ्रिज पे हमारा दिया भी रहता है रिस्ट्रिक्शन कि आप दीवार से इतना दूरी बनाकर रखें। ऐसा करने से क्या होता है, हमारा फ्रिज के आसपास का जो एटमॉस्फेयर है क्या होता है, गर्म अधिक नहीं होता है, तो हमारा कूलिंग उसमें बना रखता है। और यदि हम गैप नहीं देते हैं तो उसके फ्रिज से जो पीछे निकलने वाली गर्मी है उससे क्या होगा, फ्रिज के आसपास का वातावरण बहुत गर्म गर्म हो जाएगा, तो हमारा फ्रिज क्या करेगा, ठंडा नहीं करेगा। फिर है फ्रिज को हमेशा भर कर रखें। इसका मतलब है कि यदि आपको मान लीजिए दो या चार चीज़ों को ठंडा करना है तो आप उनको बारी बारी करके न रखें, बल्कि बल्कि उनको एक साथ ही फ्रिज में रख दें, चारों एक साथ ही आपके ठंडे हो जाएँगे। फिर है अत्यधिक गर्म सामग्री को तुरंत फ्रिज में न रखें। आपके पास यदि कोई भी चीज़ रखना है फ्रिज में और वो अत्यधिक गर्म है तो तुरंत आप उसको फ्रिज में मत रखिए। इससे क्या होगा, यदि आप तुरंत रखते हैं तो एक तो आपके फ्रिज में जो ग्लास होंगे वो उसमें क्रैक्स आने की संभावना पड़ जाएगी, दूसरी कि आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी अधिक कंज्यूम होगी। फिर अगला है फ्रिज में कूलिंग कॉयल को साफ रखें। जो भी फ्रिज में कूलिंग के लिए कॉयल लगी हैं उनको क्या करें, समय समय पर साफ करते रहें। फिर एसी में हम कैसे एनर्जी सेव कर सकते हैं, तो देखिए पहला हमारा है कि ऑटोमेटिक टेम्परेचर कट ऑफ वाले एसी का प्रयोग करें। ऐसा एसी हमें प्रयोग करें जिसमें ऑटोमेटिक टेम्परेचर के हिसाब से एसी का जो हमारा कूलिंग हो वो ऑटोमेटिक एडजस्ट होती रहे, तो ऐसे हमें कूल एसी का प्रयोग करना चाहिए। फिर है खिड़की दरवाजे को ठीक से बंद रखें। जब भी हम एसी चला रहे हैं तो हम भरसक प्रयास करें कि हमारे जो भी खिड़की दरवाजे हो क्या बंद रहे, ताकि बाहर की गर्म हवा अंदर ना आए। फिर हमारा है एसी व खिड़की के बीच पर्याप्त स्थान दें। देखिए हमारे जो भी एसी लगाएं खिड़की के पास ना लगाएँ, क्योंकि उसकी कूलिंग खिड़की से बाहर निकल जाएगी। तो हम क्या करें कि खिड़की से थोड़ा दूर ही एसी को लगाएँ। फिर है एसी थर्मोस्टेट को टीवी या लैंप के पास न रखें। फिर है अधिक स्टार रेटिंग का एसी का उपयोग करें। जो भी हम उपकरण उपयोग करें, चाहे एसी हो फ्रिज हो, उसमें उसकी रेटिंग क्या होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अच्छी रेटिंग वाली हमारी जो उपकरण होती है एनर्जी को अधिक सेव करती है। फिर हमारा है कि washing machine में हम कैसे एनर्जी सेव कर सकते हैं, तो इसमें देखिए जल की अनुकूल मात्रा का प्रयोग करें। washing machine में जितनी पानी की आवश्यकता है उतना ही आप पानी डालें, आवश्यकता से अधिक भी न डालें, आवश्यकता से कम भी न डालें। फिर है washing machine में टाइमर का प्रयोग करें। इससे क्या होगा, जब हमारा कपड़ा साफ हो जाएगा तो हमें वह हॉर्न दे दे देगा या जो भी आपको इंडिकेट कर देगा, तो उससे आप क्या करेंगे, washing machine बंद कर देंगे। तो इस तरह से भी आपकी एनर्जी सेव हो जाएगी। फिर है डिटर्जेंट की उचित मात्रा का प्रयोग करें। आप कभी भी washing machine में आवश्यकता से अधिक डिटर्जेंट पाउडर का उपयोग न करें। फिर अगला है आपके पास यदि गर्म पानी उपलब्ध है तो आप washing machine में हल्का गर्म पानी का यूज करें, क्योंकि गर्म पानी कपड़े को अच्छे से साफ करता है। तो इस तरह से हमारी washing machine में भी एनर्जी सेव होगी। फिर अगला है कि सूर्य के तापमान में कपड़े सुखाएँ। यदि धूप आपके छत पर या आपके घर के आसपास हो रहा है तो आप धूप में ही कपड़े सुखाएँ। इससे आपको ड्रायर का उपयोग ना करें, इससे भी हमारी क्या होगी, एनर्जी सेव होगी।
फिर है water heater में कैसे एनर्जी सेव करें, तो पानी गर्म करने के लिए पानी टैंक को इंसुलेट करें, मतलब उसके आसपास थर्माकोल लगा दे या जो भी व्यवस्थाएँ हैं इंसुलेट करने की ऐसी व्यवस्थाएँ ला दे ताकि अंदर की हीट जो है बाहर ना जाए। फिर ज्वाइंट को ठीक रखें ताकि पानी हमारी लीक ना करे। फिर पाइप को इंसुलेट भी करें ताकि उसमें की क्षति ना हो। पुराने हीटिंग कॉइल को बदलें ताकि heater की दक्षता क्या हो जाए, बढ़ जाए। जो भी पानी को गर्म करने के लिए हमारी हीटिंग कॉइल होगी उसको क्या करें हम, जब हमारी पुरानी हो जाए तो उसको बदल दें, जिससे हमारा क्या हो जाएगा, उसकी इफिशियंसी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी और हमारा एनर्जी सेव होगा। फिर टाइमर लगाएँ ताकि पानी आवश्यकता से अधिक गर्म ना हो। टाइमर लगाने या ऑटोमेटिक heater का प्रयोग करें कि जो कि एक निश्चित टेम्परेचर का जब हमारा गर्म हो जाए पानी तो क्या हो, ऑटोमेटिक बंद हो जाए, तो ऐसे हम वाटर हीट का heater का प्रयोग करें। फिर अगला है water pump. Water pump में हम कैसे एनर्जी सेव करें, तो पहला है उपयोग के लिए सही पंप का चयन करें। इसका मतलब है कि आप अच्छी रेटिंग वाली आवश्यकता अनुसार ही आप क्या करें, अच्छी रेटिंग वाली पंप का चयन करें। फिर है सही साइज़ के पंप का चयन करें। आपको यदि छोटे मोटर से आपका काम चल जा रहा है, मतलब आपको छत पे अगर अपने पानी को ले जाना है तो उसके लिए क्या करते हैं, आप मोटर का उपयोग करते हैं। यदि आपका छोटे मोटर से कार्य हो जाता है, छोटा मोटर उपयोग करें। आप यदि नहीं होता है तब आप बड़ा मोटर उपयोग करें। फिर सही साइज़ का उसमें कंट्रोल वाल्व का उपयोग करें। फिर अगला है दाब में कमी ना होने पाए। मतलब जैसे हम देखते हैं कि हमारी जो भी पानी को छत पे ले जाने के लिए जो भी पाइप होती है वो क्या होती है, पतली होती है। ऐसा पतली होने से क्या होता है कि जो भी हमारा जो भी हमारा वाट मोटर होता है उससे हमारा पानी में क्या होता है, प्रेशर अधिक क्रिएट होता है, तो हमारा पानी प्रेशर से के माध्यम से क्या होता है, आसानी से टंकी में पहुँच जाता है। तो हमारा इस तरह से मोटर कम एनर्जी कंज्यूम करता है। फिर अत्यधिक रेटिंग वाले पंप का उपयोग करना चाहिए, क्यों? क्योंकि इनकी इफिशियंसी अधिक होगी, इफिशियंसी अधिक होगी तो एनर्जी अधिक सेव करेंगे। पंप का अनावश्यक उपयोग हमें नहीं करना चाहिए। फिर आया हमारा अगला कि यातायात में हम कैसे एनर्जी को सेव कर सकते हैं। तो पहला है कि वाहन की गति 50 से 60 किलोमीटर पर आवर के बीच रखना चाहिए। यदि हमारा रोड या ट्रैफिक उसमें अधिक नहीं है, अगर सही है तो हम क्या करें, अपने गाड़ी को 50 से 60 के बीच में रखें। इस क्योंकि कम गति पर अगर हम कम स्पीड पर चलाएँगे तो हमारे पेट्रोल अधिक खर्च होगी या जो भी ईंधन होगी वह अधिक खर्च होगी। फिर वाहन हमेशा प्रथम गियर से स्टार्ट करें और फिर जैसे जैसे हमारी सही गति प्राप्त होती जाए हम गियर को बढ़ाते जाएँ। वाहन को अचानक चालू और बंद नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप एक बार चालू कर रहे हैं, बार बार चालू और बार बार बंद, ऐसा मत करिए आप।
फिर अगला है, चोक का प्रयोग आवश्यकता पड़ने पर ही करना चाहिए। ऐसे इंजन अगर हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा तो क्या करते हैं, हम चोक का प्रयोग करते हैं। तो चोक का पहली बात अनावश्यक उपयोग नहीं करना चाहिए, और जब हमारा इंजन स्टार्ट हो जाए तो हमें चोक को क्या कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए, और यदि मेरे चैनल पर आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और जो बगल में बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो इस तरह से हमारा ये पूरा चैप्टर समाप्त हो गया। Thank you.